राणावट डैट में आपका स्वागत है जैस्री रामा करश्णा आज आपको उन महिलाओं के बारे में बता रहा हूँ जो अपने ताकत की दवाया खाके हमेशा दुखी दुखी रहती है जिने काफी महिलाओं जनम दुखियारी भी कहते हैं ऐसा क्यूं होता है ये आज मैं बता रहा हूँ अक्षर भारती महिलाओं में खोन की कमी पाई जाती है जिसके अंदर रक्त की कमी एनिमिया विविन नामों से पुकारा जाता है महिला दिखने में गोरी होती है पर अगर द्यांस से देखा जाए तो उसके होट सपेद होते हैं लोग क्षूंद की कमी को पी से पी लिया है सहरों में पैसे वालों की औरतें काफी दवाया जो फूट सप्लिमेंटी के रूप में खाती है उसके बादूद भी उनके अंदर जो कमजोरी है वो दूर नहीं होती है ऐसा क्यों जो अंग्रेजी दवाया में फूट सप्लिमेंटी के रूप में खाती है उन मे भी कंप्लेक्स के हैं जहां हाथ पावों में खुन की कमिक्षिक वदे से दर्द होते हों राद को पिंडलियों में दर असेनिया दर्द होता है और महिलाएं पावों को पिंडलियों को बांद के सोती है यह स्तती होती है जिसमें अंग्रेजी अधुनिक और मॉडर्ण साइंस की जो फूड सप्लेमेंटी है जो भी कंप्लेक्स है या आईरन से संबंदित दवाया हैं वो जादा लिखते हैं और वो खाते हैं पर वह धुर्द हजम भी नहीं होती और खाने के बाद जूद भी उन्हें वह ताकत और वह उर्जा नहीं आती है जिसमे से आपने सुना होगा नाम हेप्टोग्लोबिन एलेक्जिर और प्लेइन दो आती है उसके बाद में हैमप कैप्सुल जेम्स के रूप में और लिकुड तरल रूप में भी आती है डेक्स ओरेंज साइट rep کی से निकलती होगी डेक्सरेंज इतनी चलती है जो दवाई दी जाती है पर उससे कहीं मिलती होना पेट में ग्यास होना की भी शेकायते होती है फॉस्परद graphics or candlescom फॉस्पराइडिन पॉस्परइडिन सबिनी के रूप होंचे वो नहीं हो पाती है क्यों ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए है चैनल सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक करें और अधिक शेयर करें ताकि उन माता बहनों को जिने खुन की कमी है उन्हें क्या करना है उससे समंदित ज्ञान मिल सके मैं डॉक्टर गुना कमीश की वज़े से सरीर में चिर्चड़ापन होना एक दिखता है जिससे घर के अंदर पती-पत्नी में अन्बन करें बच्छों के साथ में अक्सर ऐसे चिर्चड़ी और मारपीट भी कर लेती है और देराणी-जेठाणी में युद्ध भी होते हैं या नाराजगी के अव अपके अंदर है दिमाग में जो दूर बलता है उसको आप दूर कीजिए और बैलेंश डाइट आपको लिए लेना ज़रूर है इसके लिए एक डाइट चाड़ की जोरुत पड़ेगी जिसमें सभी महिलाओं के अलग-अलग रूप में अहार वेऊस्ता होती है सामाजी के स पर देखा जाता है बोगली के स्थर पर देखा जाता है उनको एक डाइट प्लान देना पड़ता है कि आपकी पहुंच में यह भोजन है और डाइजेस्टेबल है या नहीं है कुछ महिलाएं जो मैनत करती है उनका डाइट चार्ट अलग होगा उनकी किलो कैलोरी अलग और जो महिलाएं आराद तलब सुफे के ऊपर बैठी रहती है टीवियां जो देखती है उन लोगों की मानसिक्ता अलग होती है उनके डाइट चार्ट अलग होते हैं इससाब से मैं यही कहना चाहूंगा कि प्रती दिन जो प्रोटीन की मात्रा है प्रती दिन जो आयरन की मा चाहत्रा है उससे समंदित डाइट चार्ट देना जरूरी है सभी को एक लाटी से नहीं आका जाता है जैसे घोड़े के लिए चाबूक हाती के लिए अंकोस और खुरवाले के लिए डंडा और आदमी के लिए इशारा इसी परकार से डाइट चाढ भी सब के लिए अलग हो ताइट चार्ट बनाने के बाद में आपकी यह दुरबलता है वह गारंटेट दूर हो जाएगी क्यूंकि जो आइरन एक आप डारेक्ट लेते हैं जिसमें प्रकति प्रदत है वह सरीर एब्जॉर्ब कर लेता है और वो डा आइरन जो आपको उपर से दिया जा रहा है जैसे के कैपसुल हो एंजेक्शन हो इंफेरों जैसे आ रहे है तो उसमें वो डाइजेस्ट होगा या नहीं होगा उसकी को गारंटी नहीं होती है बिटकोफॉल जैसे इंजेक्शन भी काफी लोग लगवाते हैं कैपसूल गोली पीने की दवाएं आपकी खित्मत में बहुत है पर आराम न पड़े तो आपको एक डाइट चार्ट बनाना पड़ेगा और जब डाइट चार्ट आपका बन जाएगा निश्यत है आपकी सारी कमजोरियां दूर हो जाएगी हमारे सरीर का जो विकास होता है वो भोजन के द्वारा होता है इसलिए आपको अच्छे एक होते हैं वो सारे एक बैलेंस के रूप में मिलना ज़रूर यह ज्यादा भी ने हो कम भी ने हो इसलिए अगर आपको कोई बातचीत आप सिकता है टिपनी के जिए टिपनी का जबाब देंगे अगर डाइट चार्ट के आप सिकता है उसके लिए आप वाट्सप करें ससुल्क सेवा मिलेगी मिलते हैं अगले अपडेट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद्ध